हेलो एवरीवन नमस्ते welcome back to my another vlog. आप सभी को स्वागत है आज के डेली रूटीन व्लॉग में और मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो गाइस आज का मौसम तो बहुत ही अच्छा है, बहुत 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 बारिश हो रही है रात से ही और मैं आज जल्दी मतलब जल्दी ही उठ गई थी। तो बस अभी घर का काम कर रही हूँ, ब्रश वगैरह करके। सुबह आप सबको मैंने दिखाया था हाँ कि बस अभी काम कर रही हूँ तो आप सबको मैं दिखाती हूँ बारिश कैसा हो रहा है भगवान। और मेरे ब्लॉग एंड तक ज़रूर देखना। और बहुत सारे लोगों ने मुझे कमेंट किया था कि आपका जो ओरिजिनल कंटेंट का जो वीडियो है, जो सिंप्लिसिटी है, जो सिंपल तरीके से आप ब्लॉग बनाते हो, वो हमें बहुत ज़्यादा पसंद है। तो प्लीज़ आप ब्लॉग देते रहिए, स्किप मत करना, ये वो मुझे कमेंट कर रहे थे तो उसके लिए thank you so much guys मुझे आप लोग इतना पसंद करते हो। मैं अगर वीडियो छोड़ना भी चाहूँ ना तो आप सबके वजह से भी छोड़ नहीं पाती, क्योंकि एक दिन भी अगर मैं वीडियो नहीं देती ना, आप लोग मुझे बहुत ज़्यादा कमेंट करते हो, इसीलिए। तो बस मेरा ब्लॉग एंड तक देखते रहिए। आज संडे है, संडे का फंडे क्या होता है देखते हैं, क्योंकि मौसम देखकर तो संडे स्पेशल कुछ होगा नहीं और ऐसे भी सावन है तो बस मार्केट जाने वाले थे आज संडे में। आप सबको पता है संडे मार्केट हम लोग जाते हैं, लेकिन इस बारिश में कब जाएंगे पता चल जाएगा आप सबको, लेकिन एंड तक ज़रूर देखना पड़ेगा मेरा व्लॉग। तो चलिए जो घर का काम है वो कर लेते हैं।
तो जैसे ही सुबह उठी थी इतना जोर के बारिश हो रहा था ना, मतलब ये बारिश को देखकर इतना शांत फील हो रहा था, क्योंकि इतने दिनों से गर्मी ज़्यादा हो रही थी और आज संडे का दिन था और बारिश हो रही थी और ऐसा लग रहा था कि फिर जाके सो जाओ, लेकिन ऐसा तो हो ही नहीं सकता। अभी एक बार उठ गए तो फिर जाके कहाँ सो जाए। उसके बाद फिर यहाँ पे मैंने ब्रश वगैरह कर लिया। ब्रश करने के बाद पानी चाय जो भी मेरा डेली रूटीन था, खाया पिया सब कुछ किया। उसके बाद अभी झाड़ू पोछा तो करना पड़ेगा, ये काम मेरा ही है, ससुराल हो या मायके हो, झाड़ू पोछा बर्तन कपड़े ये तो करना पड़ेगा। बे बस मैं मायके आकर खाना नहीं बनाती हूँ, बस उतना ही। उसके बाद फिर यहाँ पे मम्मी देखिए हमारे ना दरवाजे के जो आगे होता है वहाँ पे कलश रखते हैं। आप लोग का भी को किसी के घर में रखते हैं या नहीं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। ये कलश रखना ना बहुत ही शुभ माना जाता है। पहले पहले हम लोग नहीं रखते, लेकिन पाँच छः महीने हो गए मम्मी स्टार्ट किया हुआ। उसके बाद यहाँ पे रेड कलर की हमेशा ही फूल रखते हैं मम्मी, रेड कलर की और येलो कलर की। पता नहीं क्यों इसका कोई आ, मतलब मीन मीनिंग है या क्या है मुझे नहीं पता, महत्व है, लेकिन मम्मी हमेशा ही रखती है। और देखिए रेड में येलो कलर कितना अच्छा लग रहा है। उसके बाद फिर मैं यहाँ पे चली गई ब्रेकफास्ट बनाने के लिए। मम्मी ने पूजा कर लिया था। उसके बाद ब्रेड भी था, लेकिन ब्रेड नहीं खाया मम्मी ने और मुझे केला खाने के लिए दिया था, मैंने भी नहीं खाया केला, क्योंकि मैंने सोचा मैं मैगी ही खा लेती हूँ। उसके बाद मैगी के लिए मैंने सब कुछ रेडी कर दिया।
तो गाइस अभी हम जा रहे हैं मार्केट, नहा धो के मैंने नहीं दिखाया क्योंकि रील्स वगैरह बनाया इसीलिए। तो अभी हम जा रहे हैं मार्केट। और संडे संडे मार्केट मम्मी हमेशा जाती है, आप सबको पता है, सब्जी वगैरह लेने के लिए। तो चलिए अभी जाते हैं मार्केट का, दिखाती हूँ मैं आप सबको।
तो लो जी पहुंच चुके हैं मार्केट। और आज मार्केट थोड़ा सा लेट से ही मतलब ऐसे ओपन हुआ था होगा, क्योंकि बारिश सुबह बहुत ज़्यादा थी, इसीलिए बस अभी हम नौ बजे नाइन थर्टी हो गया था शायद हम लोग यहाँ पहुँचते हुए। अभी जस्ट दुकान खुल ही रहा है, उसके बाद फिर यहाँ पे हम लोग सबसे पहले आगे गए। आगे जाके मम्मी ने नाशपाती लिया क्योंकि अभी नाशपाती का सीज़न है और मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद है। तो मम्मी ने नाशपाती लिया, उसके बाद जो एलिफेंट एप्पल वगैरह है वो सब लिया। अभी संडे मार्केट में ही मिलता है, बिना तो बिना संडे की तो वो मिलता ही नहीं है। उसके बाद फिर हम लोगों ने बस एक दो सब्ज़ी वगैरह ही लिया, ज़्यादा नहीं लिया क्योंकि सब्ज़ी तो ज़्यादा क्या ही लेना है, बस एलिफेंट एप्पल वगैरह, उसके बाद फिर निगुड़े वगैरह ये सब ही लिया। और आज तो जंगल का जो सब्ज़ी वगैरह होता है ना वो ज़्यादा मिलता है, वही लेकर मम्मी फिर चले गए हैं ग्रोसरी शॉपिंग करने के लिए क्योंकि हम लोग आटा वगैरह ना वो पैकेट का ही खाते हैं तो बस वो आटा वगैरह लेने के लिए गए थे। तो यहाँ पे देखिए आटा ले चुके हैं मम्मी, उसके बाद और भी कुछ सामान वगैरह लेना था तो बस वो ले लिया। उसके बाद फिर मेरे लिए सैंडल खरीदने चले गए थे क्योंकि सैंडल लेने का कोई मतलब मेरा प्लानिंग नहीं था, फ्लैट मतलब आ, ये फ्लैट था तो बस आपको मैं घर जाके दिखाऊँगी क्या लिया मैंने। उसके बाद फिर मम्मी चले गए हैं राशन लेने के लिए। राशन तो कुछ भी नहीं है, बस आलू और प्याज लेंगे क्योंकि हफ्ते भर के लिए लेना है, इसीलिए मार्केट से ही लेते हैं, थोड़ा सस्ता भी पड़ जाता है और बहुत अच्छा अच्छा भी मिलता है इसीलिए।
गाइस मार्केट से आ चुके हैं और जैसे ही मार्केट से हम आ गए वैसे ही धूप निकल के आए। मतलब मौसम बहुत अच्छा था जब हम गए थे। अच्छा हुआ जल्दी गए थे क्योंकि जल्दी जल्दी काम भी खत्म हो गया, जल्दी जल्दी आ भी चुके हैं और अभी धूपे से निकला है ना, क्या ही बताऊँ। तो बस अभी चलो मैं आप सबको दिखाती हूँ हम मार्केट से क्या क्या लेके आए हैं। और आज बहुत सस्ता सस्ता मिल गया सामान। तो चलिए मैं आप सबको दिखाती हूँ कि क्या क्या लेके आई हूँ।
तो सबसे पहले तो देखिए ये बैम्बो सूट कितना बड़ा बड़ा है, बस फिफ्टी रुपीज़ में पड़ा। फिफ्टी रुपीज़ में हमें तीन मिल गया तो हम लोगों ने झटपट से झटपट ले ही लिया क्योंकि इतने सस्ते तो कहीं नहीं मिलते। और इसका हम बनाएंगे achar और आप सबको तो मैंने दिखाया है। उसके बाद देखिए हमने क्या क्या लिया, लिया है। सबसे पहले तो हमने लिया है ये एलिफेंट एप्पल। और गाइस ये एलिफेंट एप्पल ना टेन रुपीज़ का वन है, तो सोचिए कितना ज़्यादा महंगा होगा। और पता है ये ना एलिफेंट एप्पल मेरे ससुराल में घर में ही है, लेकिन क्या करें अभी यहाँ तो ले नहीं सकते, इसीलिए खरीद के ही खाना पड़ रहा है। उसके बाद फिर यहाँ पे प्याज ले लिया है, आलू ले लिया और ये है नाशपाती, नाशपाती का सीज़न है। और उसके बाद यहाँ पे लिया है जो ऑयल कोरिएंडर होता है वो, और जो गोल गोल वाला नींबू होता है ना वो। लेकिन वो ऑयल कोरिएंडर मेरे ससुराल में आप सबने तो देखा ये आगे का ग्राउंड में कितना ज़्यादा है, लेकिन क्या करें अभी यहाँ पे खरीद के खाना पड़ा है। लेकिन मैंने ना लगाने के लिए थोड़ा सा लेके आई थी, लेकिन अभी तक हुआ नहीं है। उसके बाद देखिए ये निगुरा, निगुरा भी खरीद के ही खाना पड़ रहा है। यहाँ हालत ऐसी है क्योंकि सस, मेरे ससुराल की तरफ तो सब कुछ ही मिल जाता है, खरीदने की ज़रूरत ही नहीं होती, लेकिन यहाँ पे खरीदना पड़ता है। तो यहाँ पे आटा वगैरह भी है। और ये ना निगुरा भाई के लिए लेके आए थे क्योंकि भाई को बहुत ज़्यादा पसंद है और जो एलिफेंट एप्पल और आलू का सब्जी होता है ना वो नहीं खाता, इसीलिए उसके लिए ये निगुरा लेके आए हैं ताकि वो खा ले।
<laughs> इसीलिए उसके बाद फिर यहाँ पे जो सामान वगैरह था सारा मैंने समेट के रख दिया। उसके बाद मैं थोड़ा सा नेटफ्लिक्स में मूवी देख रही थी क्योंकि ससुराल में टाइम ही नहीं मिलता। तो बहुत सारा पेंडिंग हो रखा था, इतना सुंदर सुंदर सीरीज़ वगैरह आ रखे थे तो मैंने देख लिया और देखते देखते मम्मी ने खाना खाने के लिए बुला लिया था और ये दोनों बैठ भी चुके। क्योंकि आजकल हम लोग ना सुबह जो ब्रेकफास्ट है वो नहीं करते ना तो दिन को बहुत ज़्यादा भूख लगती है। तो आप सबने देखा ये एलिफेंट एप्पल की सब्ज़ी बनाया है मम्मी ने, उसके बाद निगुड़ा का सब्ज़ी बनाया है और बस हम लोग अभी खाने वाले हैं, दाल चावल बनाया है। तो पापड़ वगैरह भी था तो बस हम तीनों अभी बैठ के अच्छे से खाने वाले खा तो खा लिया खाना। तो देखिए जो नींबू था मैंने आप सबको दिखाया था, हम डब्बे में तीन दिन रख काट के रखा हुआ था नमक डाल के। तो आज हमने वो नींबू निकाल लिया है। उसके बाद ऐसे दो कंटेनर में अच्छे से हम लोगों ने सुखा लिया है। तो अगर आप लोग भी डाल रहे हो तो ऐसे ही दो बड़े बड़े कंटेनर में ऐसे डाल के सुखा लेना है दिन भर के लिए। अगर सूख जाएगा तो आज ही डालिएगा, अचार नहीं तो अगर कड़क धूप नहीं है तो दो दिन तक ज़रूर सुखाइएगा। तो बस यहाँ पे मैं हम लोग अच्छे से सुखा रहे और ये देखिए मम्मी ने जो बैम्बू सूट का अचार डाला है वो ये कद्दूकस करके डाला हुआ, ये काट के डाला हुआ और ये जो घोष चिली है मतलब किंग चिली है उसका अचार है। तो बस अभी मम्मी दिन भर सुखाएंगी। तो गाइस दिन भर सूखने के बाद इसका हालत ऐसा है। तो बस अभी अचार डालने का वक्त हो गया है। तो मैंने जैसा आप सबको बताया था वैसे ही डालना। अगर आज आप आज का व्लॉग देख रहे हो तो आप दो दिन बाद का भी व्लॉग देखना, प्रीवियस व्लॉग, क्योंकि उसमें मैंने कैसे काट के कैसे डब्बे में डाला है वो भी दिखाया है। तो सबसे पहले ऐसे कंटेनर में आपको नींबू ले लेना है, उसके बाद आप हल्दी डाल देना है और नमक आप याद रखना, ध्यान रखना, आपने जब नमक डब्बे में डाला था मतलब नींबू डब्बे में डाला था तब नमक डाला हुआ था, तो वही स्वाद अनुसार डालना। अगर ज़्यादा हो जाएगा तो फिर खाने में अच्छा नहीं लगेगा। उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा मसाला डाल लेना है, जीरा पाउडर मतलब जीरा जो खड़े मसाले हैं, जीरा, उसके बाद फिर धनिया, उसके बाद मेथी, सौंफ, इनको मम्मी ने दरदरा पीस लिया है। उसके बाद थोड़ा सा ऑयल गरम करके ठंडा करके डाल देना है। उसके बाद अच्छे से मिक्स करना है। और हम लोग के घर में जब अचार का अचार बनता है ना, मसाला एक ही टाइप का होता है। उसके बाद मिर्ची डाल के अच्छे से मिक्स करके आप लोग डब्बे में भरा के रख सकते हो, भर के रख सकते हो। आप प्लास्टिक के डब्बे में भर के रख सकते हो, कांच के कंटेनर में भी डाल सकते हो, लेकिन हम लोग ज़्यादातर आप लोग नोटिस करोगे कि प्लास्टिक के डब्बे में रखते हैं, क्योंकि प्लास्टिक के डब्बे में भी ख़राब नहीं होता है अचार, इसीलिए। तो बस आपको अचार निकालते टाइम में आप उंगली मत डालिएगा, आप स्पून से निकालिएगा या कुछ और तरीके से, लेकिन अपना उंगली मत डालिएगा। उसके बाद फिर शाम में थोड़ी सी आ, हम लोग टहलने चले गए थे। टहलने मतलब हम लोग बेलपत्ती लेने जा रहे हैं क्योंकि कल है सावन, सावन का सोमवार मंदिर जाएंगे। एक दिन पहले ही बेलपत्ती वगैरह तोड़ के रखते हैं। तो हमारे घर सामने जो घर था वहाँ पे बेलपत्ती था, लेकिन बहुत दूर था, मतलब बहुत दूर नहीं, बहुत ऊंचा था। तो बस घर सामने एक घर में है, वही लेने जा रहे थे। और शाम के वक्त हमारा यहाँ का व्यू देखिए इतना सुंदर होता है ना सनसेट के टाइम में, ये मैं बता नहीं सकती। जो यहाँ पे आके एक बार देख के जाएगा ना उसका तो बस देखते ही रहेगा। सच्ची बोली हूँ मैं, झूठ नहीं बोली हूँ, आप लोग देखकर पता चल चुका होगा।
तो बस यहाँ पे बड़ी मम्मी मम्मी में आ, हम लोग तीनों चारों जा रहे और आप लोग नोटिस करते हो हमेशा हम लोग चारों ही जाते हैं क्योंकि आ, मतलब मैं कहीं जाती हूँ ना तो ये लोग भी पीछे पीछे आ ही जाते हैं। उसके बाद बस ये है चाची का घर घर सामने का चाची है उनके घर आए हैं क्योंकि यहाँ पे बेलपत्ती है वही लेने के लिए और यहाँ पे एक दादी भी है जो एजेड है उनको भी देखने के लिए आए थे और वो दादी और हमारी दादी ना मतलब बेस्ट फ्रेंड है जो हम लोग नेपाली में बोलते हैं मीतिनी मतलब बेस्ट फ्रेंड से भी बेस्ट फ्रेंड वो है। तो बस यहाँ मिलने आए थे और देखिए कितना एज हो चुका है और यहाँ पे अच्छे से बात कर रहे थोड़ी देर बैठा हम लोगों ने, उसके बाद चाय वगैरह पिया, उसके बाद जो बेलपत्ती है वो भी तोड़ा, वो आप सबको नहीं दिखा पाई। मैं भूल गई थी वीडियो बनाने के लिए। कभी कभी मुझे क्या हो जाता है पता नहीं, मैं कभी कभी भूल जाती हूँ कुछ कुछ मतलब वीडियो बनाने के लिए।
वहाँ पे गए थे बेलपत्ती लेने के लिए क्योंकि कल है सोमवार सोमवार का तीसरा, सावन का तीसरा सोमवार है। तो इसीलिए बेलपत्ती लेने के लिए जा रहे थे। जाके आ रहे अभी घर तो मम्मी वापस सारे लोग हैं। तो <clears throat> चलिए अभी घर जाते हैं, शाम का जो टहलना है वो भी हो चुका है। तो अभी घर जाते हैं, घर जाके थोड़ा सा एडिट वगैरह करते हैं, एडिट करने के लिए बाकी है। तो चलिए देखते रहिए।
शाम हो चुका है, मम्मी ने पूजा भी कर लिया, उसके बाद आज का व्लॉग जो भी था, आज का दिन का संडे है, संडे में ज़्यादा कुछ नहीं, बस मार्केट वगैरह गए थे। तो मम्मी ने मार्केट से मेरे लिए सैंडल खरीद दिया था तो मैंने सोचा आप सबको दिखा दूँ, क्योंकि हर चीज़ आप सबको दिखाती हूँ तो ये भी दिखा दूँ। और ये सैंडल खरीदने का ना कुछ प्लानिंग भी नहीं था, मैंने आ, बोला भी नहीं था, लेकिन बस मैंने ये चीज़ बोला था कि मम्मी ने ना इसी टाइप का सेम टू सेम सैंडल ना मेरी जो मौसी की बेटी है उनके लिए खरीद के दिया था। तो बस आ, फिर मैंने एक फ़ोटो में देखा था, मुझे पता नहीं था कि वो यही जो मुझे खरीद के दिया है अभी वही दिया है, बस मुझे पता था कि हाँ इन्होंने भेज दिया है मम्मी ने मौसी की बेटी के लिए, क्योंकि मौसी गए हैं ना उनकी बेटी के पास मतलब आ, तो मतलब मिलने के लिए गए हैं तो मम्मी ने भेज दिया था। तो एक दिन कल परसों मैंने उन, उस, उनका मतलब मौसी की बेटी का मतलब बहन का फ़ोटो देखा था, तो उसमें ये चप्पल देखा। तो मैंने मम्मी को बोला मम्मी ये इतना सुंदर चप्पल पहना है, शायद ऑनलाइन मंगवाया था। तो मम्मी ने बोला कि दिखाओ, तो मम्मी ने बोला मैंने खरीद दिया है। तो बस मम्मी को मैंने बोला अच्छा अपनी बेटी को तो खरीद नहीं दिया, <laughs> मतलब ऐसे बोला था मैंने। तो शायद मम्मी के दिल में लग गई और मुझे खरीद दिया आज। तो चलिए दिखाती हूँ, अभी आप सबको लग रहा होगा कि कैसा ऐसा सैंडल है जो मतलब उसके लिए इतना इतना कुछ हो गया, मतलब इतना कुछ मैंने बोल दिया, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, बस सिंपल साइज सैंडल है फ्लैट, और मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, लेकिन दूसरे कलर में नहीं था। ये देखिए, तो ये कैजुअल यूज़ के लिए, डेली यूज़ के लिए बहुत ही अच्छा है, मार्केट वगैरह जाने के लिए। और ये वाटरप्रूफ है और मुझे ये ऐसा वाला सैंडल्स ना ठंड गर्मियों में मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। तो बस ये दो एक ही कलर में था और मेरा और उनका बहन का सेम टू सेम है, तो मैंने यही दिखा था उनको उसके पैरों में भी, तो मम्मी ने मुझे खरीद दिया है।
तो बस अभी यही दिखाने वाली थी मैं, क्योंकि दिन में नहीं दिखा पाई, ऐसा वैसे करते करते खाना खा लिया, उसके बाद फिर सो लिया, उसके बाद फिर कहीं कहीं गए, इसीलिए। तो आप सबको मेरा ये सैंडल कैसा लगा कमेंट करके बताना। और देखिए मेरी मम्मी मेरे लिए कितना कुछ खरीद लिए, देखा? तो ये है मम्मी का प्यार। तो चलिए आज का व्लॉग यहीं पे एंड करती हूँ। आशा करती हूँ आप सबको आज का व्लॉग अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और जो भी मेरे चैनल पे नए हैं वो प्लीज़ मेरे जो प्रीवियस ब्लॉग है वो चेकआउट जरूर कर लीजिए। और मुझे आप लोग बहुत ज़्यादा कमेंट कर रहे थे कि दी आपका पैसा कब आ रहा है, इन यूट्यूब का आ, मतलब पेमेंट कब आ रहा है। तो अगर आप लोग चाहते हो तो जल्दी आ जाएगा, क्योंकि बस मुझे चार पाँच दिन और चाहिए। तो प्लीज़ जितना हो सके आप लोग मेरा जो व्लॉग है वो देखिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। तो बस दो चार दिन में आप लोग को ये गुड न्यूज़ भी मिलने ही वाली है। तो प्लीज़ थोड़ा सा और मतलब अभी मुझे इंतज़ार नहीं हो रहा है, तो प्लीज़ जितना हो सके शेयर करिएगा, व्यू ज़्यादा ज़्यादा हो तब अच्छा है। उसके बाद प्लीज़ सब्सक्राइब भी करिए। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलती हूँ। Bye guys, take care, good night, bye.